Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको high neck collar top बनाना बताऊंगी कफ स्लीव के साथ। ये मैंने दो मीटर का फैब्रिक लिया हुआ है। फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है। इसकी लेंथ मैंने चौबीस इंच रखी है और शोल्डर में साढ़े सात इंच रखूँगी। और आर्म होल की लेंथ में सात इंच रखूँगी। सात इंच पर निशान लगाकर हमें सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और यहाँ से हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे और उसमें हम दो इंच प्लस कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है और सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। बैक आर्म होल के लिए हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और फ्रंट आर्म होल के लिए हम वन इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। और एक निशान हम चौदह इंच पर लगाएंगे कमर की चौड़ाई के लिए। यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच प्लस कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और नीचे से भी हम ग्यारह इंच की चौड़ाई ले लेंगे और दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। गले की चौड़ाई मैं तीन इंच रखूँगी और आगे की गले की लंबाई में चार इंच रखूँगी और पीछे की गले की लंबाई में वन इंच रखूँगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल की कटिंग कर देंगे। ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल देंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी बैक पार्ट में हम कट लगाएंगे। चार इंच पर हमें निशान लगा देना है और उसमें हमें कट लगा देना है। ये कट हम सिर्फ बैक पार्ट में ही लगाएंगे। ये मैंने इसमें कट लगा दिया है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है और स्लीव की लेंथ मैंने सत्रह इंच रखूँगी। नीचे चार इंच का मैं इसमें कप अटैच करूँगी और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई में आठ इंच रखूँगी।
और कैप स्लीव की लेंथ में तीन इंच रखूँगी और तीन इंच तक हमें सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। बंद वाली साइड से भी हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे और सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। और ओपन वाली साइड से हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए और हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। राउंड में हम स्लीव का शेप ड्रॉ कर देंगे और नीचे से स्लीव की चौड़ाई भी मैं आठ इंच रखूँगी क्योंकि मैं इसमें गैदर्स बनाऊंगी। और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी इसे हम कट कर देंगे। ये मैंने स्लीव की कटिंग कर दी है और इस तरह से मेरी दो स्लीव है। तो चलिए अब बढ़ते stitching की तरफ। सबसे पहले हमें बैक पार्ट में स्ट्रिप अटैच करनी है। ये मैंने स्ट्रिप रेडी की हुई है कट लगाते हुए। इसे हमें सीधी साइड से रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है और इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए हम पट्टी को अंदर की साइड मोड़ देंगे। ये मैंने इसमें स्ट्रिप अटैच कर दी है। अभी राइट पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर देंगे। राइट पार्ट के ऊपर हमें दूसरा पार्ट उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर देने हैं। ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर दिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। स्लीव को हमें उल्टा रखना है और इसमें सिलाई लगाते हुए अटैच कर देना है। दूसरी साइड भी हम स्लीव को इसी तरह से अटैच कर देंगे। ये मैंने इसमें स्लीव अटैच कर दी है दोनों साइड से। अभी हम स्लीव में गैदर्स बनाएंगे। सबसे पहले हमें इसके ऊपर बड़ा टाका करके सिलाई लगा देनी है। ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अभी एक धागे को खींचते हुए हमें इसकी गैदर्स बनानी है। एक धागे को खींचते हुए हम इसमें हल्की हल्की गैदर्स बनाएंगे। ये मैंने इसमें गैदर्स बना ली है और इसकी चौड़ाई हमें उतनी रखनी है जितनी हमारी स्लीव की चौड़ाई है। डबल फोल्ड करके हमारी स्लीव की चौड़ाई उतनी ही आनी चाहिए जितनी हमें चाहिए।
अभी हमें साइड की बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए तीन से चार इंच तक सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड की बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करते हुए तीन से चार इंच तक इसमें सिलाई लगा देनी है। दूसरी स्लीव को भी हम इसी तरह से रेडी करेंगे। ये मैंने इसकी बॉर्डर को फोल्ड करके इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें कफ अटैच करेंगे। ये मैंने एक स्ट्रिप ली हुई है। जितनी हमारे स्लीव की चौड़ाई है उससे हमें एक इंच ज़्यादा लेनी है और इसकी चौड़ाई मैंने आठ इंच रखी है। सबसे पहले हमें सीधी साइड से स्लीव के ऊपर स्ट्रिप को रखना है। हाफ इंच हम पट्टी बाहर की साइड निकाल लेंगे। दूसरी साइड भी हम हाफ इंच पट्टी को बाहर की साइड निकालेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अभी इसे हमें सीधा करना है और उल्टी साइड से हम इस पर इस तरह से मोड़ देंगे, जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं। और हम इसे उल्टी साइड से पिन से सिक्योर कर लेंगे। स्लीव की हमारी सीधी साइड होनी चाहिए और पट्टी हमारी उल्टी साइड होनी चाहिए। इस तरह से हम दोनों साइड से इस पर पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। उसके बाद जो हमने हाफ इंच पट्टी बाहर की साइड निकाली है वहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड से हम इस पर सिलाई लगा देंगे। ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके कोनों पर कट लगा देंगे और पट्टी को हम सीधी साइड पलट देंगे। पट्टी को हमें अच्छे से सीधी साइड पर पलट देना है और उल्टी साइड से जो इसकी बॉर्डर है उसे हमें फोल्ड करते हुए अंदर की साइड से सिलाई लगा देनी है। इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए हम पूरी पट्टी में सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हमारा कप बहुत ही फिनिशिंग से बैठ जाएगा और चारों साइड से हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देंगे। और ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा कप बैठ चुका है। इस पर मैंने सिलाई लगा दी है। दूसरी स्लीव भी मैंने रेडी कर दी है। अभी इसे हम उल्टा कर देंगे और जो हमने कट लगाया था तीन से चार इंच का, वहाँ तक हमें सिलाई को नहीं लगाना है। उससे नीचे हम दो इंच का गैप देते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे नीचे तक। दोनों साइड से हम तीन से चार इंच तक छोड़ते हुए नीचे तक सिलाई लगा देंगे। उसके बाद हम नीचे की बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए पूरे टॉप में सिलाई लगा देंगे।
ये मैंने इसकी फिटिंग कर दी है दोनों साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी इसे हम सीधा कर देंगे और इसके नेक पर हमें बड़ा टाका करके सिलाई लगानी है। जो हमने चार इंच का नेक कट किया था, वहाँ पर हमें ऊपर की साइड दो इंच तक छोड़ देना है। ऊपर से हम दो इंच छोड़ देंगे और राउंड में हम बड़ा टाका करके सिलाई लगा देंगे। ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अभी एक धागे को खींचते हुए हमें इसकी गैदर्स बनानी है। इसकी गैदर्स हम सेंटर में बनाएंगे। नेक के सेंटर में ही हमें इसकी गैदर्स बनानी है और इसके ऊपर हम पक्की सिलाई लगा देंगे। गैदर्स बनाने के बाद हमें हल्की हल्की गैदर्स बनानी है। तो ये हमारा नेक छोटा हो जाएगा जो हमने चार इंच का कट किया था। अभी हम इसमें कॉलर अटैच करेंगे। कॉलर के लिए हमें पूरे राउंड नेक का मेजरमेंट ले लेना होगा। पूरे राउंड में हम इसका मेजरमेंट ले लेंगे। ये मेरा पंद्रह इंच आ रहा है। ये मैंने एक स्ट्रिप ली हुई है, इसकी लंबाई मैंने सोलह इंच ली है और चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है। सबसे पहले हमें पट्टी को बैक नेक के ऊपर अटैच कर देना है। सीधी साइड से हम पट्टी को अटैच करेंगे। हाफ इंच पट्टी हम बाहर की साइड रखेंगे और पूरे राउंड में हम इस पर सिलाई लगाते हुए इसे अटैच कर देंगे। दूसरी साइड भी हमारा हाफ इंच एक्स्ट्रा बचेगा। ये मैंने इस पर पट्टी अटैच कर दी है। अभी हम पट्टी को उल्टा करेंगे उल्टी साइड से, जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं, और इसे भी हम पिन से सिक्योर कर लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। दूसरी साइड भी हमें इसे उल्टा करना है और सबसे पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे और जो हमने हाफ इंच फैब्रिक बाहर की साइड छोड़ा है वहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। जिस तरह हमने स्लीव में कफ अटैच किया था उसी तरह से हमें कॉलर भी अटैच कर देना है और यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद हम इसे सीधा पलट देंगे। सीधी साइड पर हम कॉलर को पलट देंगे और पलटने के बाद हम इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए पूरे राउंड नेक पर सिलाई लगा देंगे। ये मैंने इस पर कॉलर अटैच कर दिया है और ये मैंने एक बटन लिया हुआ है, इसे हम नेक पर इस तरह से अटैच कर देंगे कॉलर पर। और जो हमारी स्लीव है उसके ऊपर हम इस तरह से तीन बटन्स अटैच कर देंगे और दूसरी साइड हम बटन हॉल बना लेंगे।
दूसरी साइड हमें बटन होल बना लेने हैं और इस तरह से हमारा high neck collar top with cuff sleeve बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका फाइनल लुक। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys. अभी हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।